हालो दोस्तो तो आप सब लोग कैसे हैं I hope आप सब बहुत बढ़िया से होंगे यहां पर हमने बनाके रेडी किये हैं पिस्ता पेडे बहुती डेलेशिज बहुती यमी बन के रेडी होते हैं यहां पर मैंने 1 लीटर दूद लिया है उसको अच्छे से ठिक कर लिया है गाडा क हो गया है तो हम इसमें डालेंगे एक बाउल भर के मिल्क पाउडर हलवाई लोग जो बनाते हैं तो उसमें आदे से ज्यादा मिल्क पाउडर ही डालते हैं ज्यादा तर्त्व है मिल्क पाउडर से ही अपनी सारी मिठाईयां रेडी करते हैं बनाकर तो मिल्क पाउडर डालने आप चाहें तो सककर पाउडर एड़ कर सकते हैं मैं तो यहां पर एक कटोरी सककर एड़ कर रही हूं तो यहां पर सभी चीजे मैंने यह मिला ली है और अच्छे से थिक हो गया है यहां पर पिस्ता पीस कर हम डाल देंगे इस टाइम और इलाइची पाउडर तो दोनों को अच्छे से मिला लें और अच्छे से एकदम गाड़ा पेस्ट होने तक बिल्कुल चलाते रहें यहां पर इसको छोड़ना नहीं है नहीं तो यह चिपक जाएगा और जल जाएगा हमारी मिठाई अच्छी बनके रेडी नहीं होगी तो यहां पर अच्छे से ठीक हो गया है एकदम गाड़ा तो मैंने इसको बरतन में ट्रांसफर कर लिया है अगर आपके पास इस तरह का अपने पीड़े कट करने हैं उसी आकार में आप इसको कट कर सकते हैं तो यह गरम होने के लिए होता है तो इसके लिए मैंने इसमें लपेटके रख दिया है इसको हम फ्रीजर के टैमप्रेचर पर रख देंगे जिससे जली से सैट हो जाएगा जब यह सेट हो जाएगा तो इसके बहुत अच्छे से पेड़े बनके रेडी होंगे बहुत अच्छे आकार में हम अपने पेड़े कट कर सकते हैं तो बिल्कुल आसान तरीके से फ्रेंड्स हलवाई स्टाइल में जो हलवाई भी बनाकर नहीं देंगे उस तरह के पेड़े हम अपने घर में बिल्कुल बनाकर रेडी कर सकते हैं पिस्ता पेड़े बहुत अच्छे और बहुत हैल्दी रहेंगे हम जो घर पर बनाएंगे तो यहां पर हमारा अब इसके हम कट लेते हैं तो जब निकालें तो थोड़ा सा इसको 팬 पर छोड़े उसके बाद Ajax ने जहें क्यूंक तो इस थे तो अई बन repeat ना बुलें ज्यादा सवाँदा ही कि निकालें कि अब्सक्राइब फ़ें झाल